टॉपिक क्या है? Motion in a vertical circle. Vertical circle होता क्या है? जैसे एक होता है हॉरिजॉन्टल सर्किल, एक कुम्हार का चाक होता है ना, जिसपे ऐसे, ये हॉरिजॉन्टल होता है, और ये जो गाड़ी का पहिया होता है ये वर्टिकल सर्किल होता है। अब मैं करूंगा क्या, एक धागा लूंगा, एक थ्रेड लूंगा, उसमें एक पार्टिकल को बांधूंगा और ऐसे ऐसे मूव कराऊंगा, ठीक है। और अलग-अलग पोजीशन में बॉडी की का जो, उस थ्रेड का tension निकालूंगा, अलग-अलग पोजीशन पे उसकी velocity निकालूंगा। थोड़ा ध्यान से समझिएगा, टेक्निकल टॉपिक है। देखिए, सपोज हमारे पास एक थ्रेड है और उसकी लेंथ एल है और कुछ ज़्यादा बड़ा सर्किल बन गया है, कुछ ज़्यादा बड़ा सर्किल जो है वो दिक्कत करेगा, जगह ज़्यादा घेरेगा, और हम एक उस थ्रेड की सहायता से इस बॉडी को इस प्रकार से वर्टिकल सर्किल में मूव करा रहे हैं, ठीक है। ये वर्टिकल सर्किल है, ये हाईएस्ट पॉइंट है, ये हाईएस्ट पॉइंट है, ये लोएस्ट पॉइंट है, ये इसका सेंटर है। तो अगर मैं कह रहा हूं L is the length of the thread, तो what will be the radius of the orbit, radius of the circle L. अब किसी भी टाइम, किसी टाइम हमने कहा एक particle है यहां पर है पी पॉइंट पर। अब देखिए, यानी ये इस प्रकार से थ्रेड से बना हुआ है, थ्रेड की लेंथ कितनी है एल, और यहां पर जब particle है, particle जा किधर रहा है, ऊपर की तरफ, तो वो we velocity से इस प्रकार से ऊपर की तरफ ऐसे जा रहा था, ऐसे we velocity जा रहा था, ठीक है। और ये वर्टिकल से थीटा एंगल बना रहा है। अब बॉडी का जो, अच्छा, बॉडी का जो वेट होगा वो नीचे की ओर एक्ट करेगा, और ये जो, अच्छा, चूंकि आप जो डोरी है, ये जो थ्रेड है, वो आप पकड़े कहां पर है, वो पॉइंट पे, तो इसका जो tension लगेगा वो किधर लगेगा, सेंटर की तरफ लगेगा। और यहां पर अगर सीधे इसको हम बढ़ा दें तो ये एंगल थीटा होगा, ये दोनों वर्टिकल लाइंस है, ये ट्रांसवर्सल है, तो these are corresponding angle. नहीं, ये वर्टिकल है, ये भी वर्टिकल, वेट आपको वर्टिकली डाउनवर्ड लगेगा ना, तो थीटा से लगा हुआ जो कंपोनेंट होगा वो mg cos theta होगा। अब देखिए mg cos theta body को बाहर की ओर फेंक रहा है और tension बॉडी को अंदर की ओर खींच रही है, और बॉडी सर्कुलर पाथ में मूव कर रही है, तो tension ज्यादा होगा, mg cos theta ज्यादा होगा, तो नेट फोर्स कितना होगा, T minus mg cos theta. अच्छा, ये mg sin theta भी इधर आएगा, इससे फिलहाल हमारा कोई लेना देना है नहीं है, फिलहाल हम इसकी बात करते हैं। तो जो T minus mg cos theta है वो क्या करेगा, बॉडी को सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करेगा। अच्छा, यहां से T की वैल्यू क्या निकलेगी, mg cos theta plus mv square upon r। R का मतलब यहां क्या है, L। ये इक्वेशन नंबर वन हो गया। समझ में आई बात? नोट करते जाओ क्योंकि रब बार बार करना पड़ेगा हमको।
अब देखिए ये बॉडी गई और ये पहुँची हाईएस्ट पॉइंट पे, और हाईएस्ट पॉइंट पे ए पॉइंट पे हमने फिलहाल वेलोसिटी मानी है वी ए, ये हाईएस्ट पॉइंट पे है, ठीक है। और इसका tension किधर लगेगा, जिधर आप डोरी को पकड़े हुए हैं, तो इसका tension तो नीचे की ओर लगेगा टी ए, और इसका वेट किधर लगेगा, वो भी नीचे की ओर लगेगा। तो दोनों किधर काम कर रहे हैं, तो दोनों मिलकर के आपको क्या प्रोवाइड करेंगे, यानी सेंट्रीपिटल फोर्स कितना हो जाएगा, T A plus M G, क्या प्रोवाइड कर रहे हैं आपको, centripetal force M V A square upon L. जरा अब ध्यान से समझिएगा, आप एक डोरी को पकड़िएगा, मुझे देखिएगा ध्यान से, और बहुत तेजी से बॉडी को घुमाइए, तो डोरी का tension कैसा होगा, बढ़ेगा ना। धीरे धीरे velocity कम करते जाइए तो डोरी का tension कम होता जाएगा, और एक ऐसी स्टेट आएगी कि बॉडी अपने आप ऐसे गई और नीचे आ गई, tension कितना हो गया, जीरो। मैंने, मैं इस velocity को कम करते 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 वहाँ तक ले गया कि डोरी का tension कितना हो जाए, जीरो। अगर उससे कम हम velocity करते हैं तो बॉडी वहीं पर नीचे गिर जाएगी। प्रैक्टिकली समझिएगा, एक बॉडी लीजिए और ऐसे ऐसे घुमाइए और ऐसे धीरे धीरे स्पीड कम करते जाइए, और एक ऐसी स्टेट आएगी कि ऐसे बॉडी नीचे आ गई। मैं उसी स्टेट, उसी स्टेट से, उसी velocity से बॉडी को ऐसे गिराना चाहता हूं, यानी, यानी जब when T A is equal to zero, यानी tension कितना है, जीरो। क-, कैसे जीरो हुआ है भाई? आप एक स्प्रिंग लीजिए और स्प्रिंग में बड़ी तेजी से घुमाइए, स्प्रिंग बिल्कुल खेल ऐसे जो है खिंच जाएगी, नहीं खिंच जाएगी। क्यों? क्योंकि जितनी स्पीड बढ़ाओगे उतना ज़्यादा tension उसमें बढ़ेगा, और धीमे धीरे उसकी स्पीड कम करते जाइए तो स्प्रिंग का खिंचाव कम होता जाएगा। एक ऐसी स्टेट आएगी कि ये बॉडी गई और अपने आप ऐसे नीचे आएगी, एक मिनिमम स्पीड। तो जब tension जीरो हो गया तब velocity को हमने नाम दिया वीसी, और इसको कहते हैं critical velocity. क्या कहते हैं? Critical velocity. अगर मैं कहूँ व्हाट इज critical velocity, तो आप कहेंगे that minimum velocity at the highest point of vertical circle at which the tension of the thread is zero. यहां ब्रैकेट में लिख लीजिएगा यहां पर that minimum velocity at the highest point of vertical circle, that minimum velocity at the highest point of vertical circle at which when TA is equal to 0 then VA is equal to VC, इसका नाम दिया गया है और इसका नाम दीजिए critical velocity.
और इसकी डेफिनेशन आप ब्रैकेट में लिख सक-, अभी ना लिखिएगा, अ-, अगर कहीं और लिख दीजिएगा, अभी ना लिखिएगा, ठीक है। अब जरा समझिएगा। सो यहां पर देखो जरा, हम यहां पर देखिए, अगर आप वेलोसिटी बढ़ाते जाओगे tension बहुत ज्यादा लग जाएगा। एक समय ऐसा आएगा कि डोरी टूट भी सकती है। मैं किसी छोटे बच्चे को ऐसे हाथ पकड़िए, बहुत तेजी से ऐसे घुमाइए तो उसका हाथ खिंच जाएगा, और धीरे धीरे अगर घुमाइए तो शायद ना खींचे, क्योंकि जितना आप तेजी से घुमा रहे हो उतना उस, उसके हाथ का tension बढ़ेगा। नहीं, मैंने ऐसा छोटे थे तो, अ, ऐसे पकड़ के घुमाए जाते थे हम लोग, हाथ चूंकि मजबूत रहे होंगे पता नहीं, मैंने प्रैक्टिकल ऐसे बोला। तो यहां से tension को क्या कर दिया, इक्वेशन टू डाल दीजिए। सो by equation two T A कितना हो गया, जीरो, एम जी तो वही रहेगा, और is equal to ये हो गया M V C square by L. तो वी सी की वैल्यू क्या होगी, अंडर रूट एल जी, यानी ये critical velocity है। समझ में आई बात नहीं आई है? तो एक्चुअली हम चाहते क्या हैं, हम इसको ऐसी velocity देना चाहते हैं, ये समझिएगा इधर, इसको ऐसी velocity देना चाहते हैं कि बॉडी जब यहां से जाए तो critical velocity से नीचे आए। प्रैक्टिकली समझिएगा, आप एक, एक बाल्टी ले लीजिएगा, उसमें दूध भर लीजिएगा, महंगी चीज भरिएगा, गिरे तो कम से कम लगे कि हाँ एक बार गिरी थी, और उसको खुली बाल्टी लीजिएगा और उसको ऐसे ऐसे घुमाइए, ऊपर ले जाइए, दूध नीचे गिरेगा नहीं। अगर ऐसे घुमाते रहोगे नहीं गिरेगा, पक्की बात, मतलब देख लीजिएगा, थोड़ा पानी मिला कर दीजिएगा जिससे नुकसान ना हो। और धीरे धीरे इसकी स्पीड कम कर दीजिए, और एक समय ऐसा आएगा जैसे ऊपर ले जाओगे पानी गिर भी सकता है। आप ऐसे घुमाइए नहीं गिरेगा भाई, ऐसे खुल, खुला ले लीजिए केतली टाइप की और ऐसे घुमाइए। पानी लेना कोई दिक्कत नहीं, आरओ का मत लेना, ऐसे लेना, आरओ का भी महंगा होता है, और गुड़गांव में तो वैसे भी पानी थोड़ा सा <laughs> महंगा है, हाँ मैंने सुना है, नहीं गुड़गांव में ज़्यादा है। तो वीसी क्या हो गया, अंडर रूट एल जी, ठीक है। इसको एक क्वेश्चन, ठीक है, इसको छोड़ दीजिए, नोट करिए। अब जरा समझिएगा, अब हमको वो velocity निकालनी है कि बॉडी ऊपर जाए। देखो स्पीड ज्यादा रखने कितना भी रख सकते हो आप, और तेज और तेज घुमा दो, पूरी डोरी टूट तोड़ डालो। वो स्पीड हम चाहते हैं कि जब बॉडी यहां जाए तो अपने आप ऐसे नीचे गिरे, यानी यहां tension क्या हो जाए, जीरो, ठीक है। तो अब हम बॉडी को पी से कहां ले जा रहे हैं, ए तक। पी पर velocity कितनी है, वी, ए पर कितनी velocity है, वीसी। हमको क्रिटिकल चाहिए ना, हमको वी पे कौन सी चाहिए, हमको उस velocity से ले जाना है कि यहां पर क्या हो जाए, वीसी। तो हम पी से ए तक बॉडी को ले जा रहे हैं और यहां पर हम लगा रहे हैं वर्क एनर्जी थ्योरम या कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, जो भी आप कहें, ठीक है। इस इक्वेशन को हम कहीं नोट कर देते हैं, ये पहली इक्वेशन को, इसको आगे यूज करेंगे। T plus M G T is equal to, T is equal to M G cos theta plus M V square upon L. ये पहला इक्वेशन है, कहीं नोट कर देते हैं, आगे यूज करेंगे। और critical velocity का फॉर्मूला आपको मालूम है, देखो ध्यान से। अब बॉडी को हम P से A तक ले जा रहे हैं, तो देखिए क्या करेंगे। देखिए for the motion of a particle from P to A, for motion of particle from P to A, particle from P to A, चाहे तो आप कहिए by law of conservation of energy या लिखिए by work energy theorem, by work energy theorem, by work energy theorem, या आप कहेंगे by law of conservation of energy, दोनों आप कह सकते हैं, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। देखो वर्क एनर्जी थ्योरम क्या कहती है, change in kinetic energy, work done is equal to change in kinetic energy. कोई आदमी जा रहा है, मान लिया क्लास में कोई ऐसे आगे जा रहा है और आपने पीछे से उसको लात मार दी, तो खड़बड़ा के वो गिर गया या उसकी वेलोसिटी बढ़ गई, आपने उसको धक्का मार दिया, लात ठीक नहीं रहेगी, धक्का ठीक रहेगा, तो धक्का मार के आपने उसकी क्या बढ़ा दी, काइनेटिक एनर्जी बढ़ा दी ना। वो किसके बराबर होगी, आपकी, आपकी, आपके द्वारा किए गए वर्क की, है ना। यानी आप कहेंगे change in kinetic energy is equal to work done. अब बताइए V और VC में किसकी वेलोसिटी ज्यादा है, यहां ज्यादा है, यहां ज्यादा है, P पे ज्यादा है, तो यानी यहां एनर्जी कितनी होगी, half M V square minus half M V C square is equal to. अब जरा वर्क डन देखिएगा, वर्क एक्चुअली यहां है potential energy M G H, M G H है ना। ये जो पहिया है, ये जो वर्टिकल सर्किल है, ये ग्राउंड पे रखा हुआ है, ऐसे ग्राउंड पे रखा हुआ है, ठीक। और हम ग्राउंड से कितनी हाइट पे हैं, हम यहां पर हैं, हम इस डी पॉइंट पे हैं, तो हम एक्चुअली कितनी हाइट ऊपर गए हैं, डी से लेकर के ए तक। तो हम, हमारी जो एनर्जी है पोटेंशियल, वो M G into D A, सही कहा मैंने, एक एक पॉइंट पकड़ते रहिएगा, समझ में आ जाएगा। तो हाफ है, हमको करना क्या है, उस वेलोसिटी से या इसको बॉडी को ले जाना है कि यहां पहुंचते पहुंचते उसका tension जीरो हो जाए, that minimum velocity we get, यानी critical velocity minus half M V C square is equal to M G. देखो ध्यान से, हम डी ए कैसे निकालेंगे, जरा ध्यान से देखिएगा। ओ डी में से ओ ए प्लस कर दें, यानी O D plus O A. अच्छा, एम को काट सकते हैं आप और हाफ को उधर ले जा सकते हैं, तो v square is equal v square minus V C square is equal to two G. अच्छा, ओ डी कैसे आएगा, जरा ध्यान से देखिए, ये ट्रायंगल दिख रहा है आपको, ये राइट एंगल ट्रायंगल है, ये एल है, तो ये एल कॉस थीटा आ जाएगा ना, तो ये आएगा L cos theta plus L, यहां से यहां तक एल हो जाएगा, तो ये L plus L cos theta आएगा। तो आपका, अच्छा वीसी की वैल्यू क्या है, अंडर रूट एल जी, अभी हम critical velocity का फॉर्मूला निकाल चुके हैं ना, रूट एल जी, तो ये हो जाएगा v square minus L G हो जाएगा, इज इक्वल टू, इस ब्रैकेट को खोलिए, two L G cos theta plus two L G, यहां लिख दीजिएगा as V C is equal to under root L G, सही मैं कह रहा हूं? तो इस वी स्क्वायर की जब वैल्यू निकालोगे तो एल जी जाके उसको क्या बना देगा, थ्री एल जी, तो थ्री एल जी में से एल जी कॉमन ले लो या जी एल कॉमन ले लो, एल जी खराब लग रहा, लग रहा है कोई बंदूक का नाम है, जी एल कॉमन ले लो, तो इसको three plus two cos theta आएगा। तो v की वैल्यू यहां क्या निकलेगी, अगर v की वैल्यू हम निकालें तो v is equal to under root three G L three plus two cos theta, ये वेलोसिटी आपकी निकल के आई। ये विजिबल है ना, यानी ये वो velocity है जिससे बॉडी को ले जाने पर वो हाईएस्ट पॉइंट पे critical velocity से आ रही है, यानी हाईएस्ट पॉइंट पे जो tension ऑफ द स्ट्रिंग कितना हो गया है, जीरो हो गया। समझ में आ गया? अब इस कंडीशन पे tension क्या होगा, तो इस v की वैल्यू उठाइए, इसको ही क्वेश्चन नंबर कोई डाल दो, इसको ही क्वेश्चन नंबर थ्री डाल दो, इस v को उठाओ और क्वेश्चन नंबर वन में रख दो, तो एट द पॉइंट P आपको tension मिल जाएगा। तो putting the value of v in equation number one, concept समझ में आ रहा है? हाँ, क्योंकि टफ नहीं है, लेकिन रिक्वायरमेंट आपको मालूम होनी चाहिए क्या चाहिए आपको। Putting the value of v in equation one, one क्या था, T is equal to M G cos theta plus M V square upon L, तो is equal to M G cos theta plus M upon L. जब वी स्क्वायर करोगे तो आएगा आपका G L three plus two cos theta, तो एम जी ब्रैकेट हम खोले दे रहे हैं, कॉस थीटा प्लस यहां से एल कट जाएगा, ये एम जी अंदर जाएगा तो आएगा three M G plus two M G cos theta. जरा इसको कैलकुलेट करिए आप, तो tension क्या होगा, तो ये हो गया आपका three M G plus three M G cos theta. तो यहाँ से मैंने थ्री एम जी कॉमन ले लिया, आ गया वन प्लस कॉस थीटा। तो ये tension हो गया। यानी अगर हम P, इसको क्वेश्चन नंबर फोर डाल दीजिएगा, अगर हम P पॉइंट पे V velocity दे दें जिसकी वैल्यू निकाली है root G L three plus two cos theta, और उस समय tension ये होगा उस स्ट्रिंग का, तो वो बॉडी जब हाईएस्ट पॉइंट पे जाएगी तो जैसे जैसे हाईएस्ट पॉइंट पे जब पहुंच जाएगी तो वहां पर tension of the string zero हो जाएगा और एक critical velocity से वो अपने आप ऐसे नीचे आ जाएगी। जैसे समझिएगा एक झूला आप झूल रहे हैं, ऐसे झूले और तेज बढ़ाओ और एक ऐसे स्टेज आएगी आप ऊपर गए और ऐसे अपने आप ऐसे नीचे आ गए, वो स्टेज हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये नोट करिए। अब यहाँ कुछ स्पेशल केसेस हैं, अलग-अलग पॉइंट पे हम velocity निकालने जा रहे हैं, अलग-अलग पॉइंट पे हम tension निकालने जा रहे हैं। इसी स्टेज पे जब ये velocity देंगे तब अलग-अलग पॉइंट पे velocity क्या होगी, यानी ऐसी velocity दी गई है कि यहाँ critical velocity से बॉडी जाए तो अलग-अलग पोजीशन पे tension कितना होगा और velocity कितनी होगी। तो लिखिए स्पेशल केसेस, स्पेशल केसेस। देखिए स्पेशल केसेस में पॉइंट ए लेने की कोई जरूरत है नहीं, लेकिन हम अगर लेना चाहें पहला केस एट पॉइंट ए, अगर हम लेना ही चाहें तो ए पॉइंट पे जब पहुंचेंगे तो थीटा कितना हो जाएगा 180। तो BY EQUATION 3 velocity निकाल लीजिएगा, velocity वी ए है जो किसके इक्वल आप ले रहे हैं क्रिटिकल के अंदर। जब थीटा को 180 लिखेंगे तो कॉस 180 माइनस वन हो जाएगा। और आप जरा इक्वेशन नंबर 3 देखिए, under root three plus two cos theta है, v यहां आपने निकाला है। इक्वेशन दूर लिखा करिए दिखाई पड़े, जहां v निकाला है आपने ना, थीटा को 180 करेंगे तो थ्री माइनस टू आएगा, तो ये आएगा अंडर रूट एल जी या जी एल। ये तो पीछे भी आपने यूज किया था, ये आपकी आ गई velocity at the point A. अच्छा, अब tension कितना होगा, BY EQUATION 4 देखिए, BY EQUATION 4 वैसे tension जीरो हो जाएगा, आपने पहले लिया हुआ है, लेकिन फिर भी अगर थीटा को 180 करेंगे तो जीरो आ जाएगा, तो tension at the point A कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप tension एंड velocity निकाल सकते हैं, ठीक है। पहला केस हो गया।
नहीं, एक्चुअली में देखिए हमने एक्चुअली we की वैल्यू ही हमने ऐसे निकाली है क्रिटिकल के हिसाब से, लेकिन हमने एक स्पेशल केस मान लिया, ठीक है। अब दूसरा केस लेते हैं लोएस्ट पॉइंट पे, एट द पॉइंट बी लेते हैं। तो दूसरा केस लिखिए at the point B, at the point B, B point पे थीटा कितना होगा, जीरो, जीरो कर लो या थ्री सिक्सटी कर दो, जीरो कर दो, क्योंकि बॉडी तो यहीं से चलना शुरू हुई है, तो थीटा जीरो कर दीजिएगा। तो बाई इक्वेशन थ्री जब जीरो करेंगे तो कितना होगा, रूट फाइव जी एल। यानी कि अगर बी पॉइंट पे हम वेलोसिटी निकालें, इसको वी बी मान लें, यहां पर वेलोसिटी को हम क्या मान लें, वी बी, तो V B is equal to root five G L हो गया, नहीं हो गया। हम चाहें तो root five times of V C लिख सकते हैं, V C root G L होता है। तो एक हम प्रूफ भी दे सकते हैं कि body is moving with velocity v such that at the highest point the velocity is a critical velocity, then at lowest point it will be root five times of the critical velocity, कह सकते हैं हम। अच्छा, और बाय इक्वेशन फोर अगर मैं थीटा को यहां रखता हूं जीरो तो सिक्स एम जी हो जाएगा। तो tension एट बी, ये tension है बी पे, ऊपर क्यों लगेगा ना, तो tension at B is equal to होगा सिक्स एम जी। यानी हम कहेंगे अगर कोई बॉडी critical velocity से हाईएस्ट पॉइंट से नीचे आती है तो at the lowest point its weight will be, या sorry, it's, it's the tension of the string will be six times of its weight, कह सकते हैं। Under root G L three plus two cos theta. At any point है वो, वो velocity है जो देने पर बॉडी हाईएस्ट पॉइंट पे क्रिटिकल से चले, क्योंकि एनी पॉइंट पे अगर velocity वेरी करते रहोगे तो हाईएस्ट पॉइंट पे velocity चेंज होती रहेगी। हमको ऐसी velocity से ले जाना है कि हाईएस्ट पॉइंट पे बॉडी जब पहुंचे तो डोरी का जो, जो tension है वो कितना हो जाए, जीरो, यानी वो अपने आप ऐसे बॉडी नीचे आए, तो उसको कहते हैं critical velocity. ठीक है। अच्छा, एक और पॉइंट आप ले सकते हैं, एट द पॉइंट, ये पॉइंट आप ले सकते हैं बिल्कुल 90 डिग्री पे, कभी-कभी ये पॉइंट आ जाता है, ये पॉइंट सी ले लेते हैं। तो तीसरा केस ले लो at the point C, third case ले लो at the point C, C point पे थीटा कितना होगा, 90। तो आप, अ, इक्वेशन नंबर थ्री में रखो 90, रूट थ्री जी एल, यानी यहाँ वेलोसिटी आप मान सकते हैं ऐसे डायग्राम में वीसी। अब वीसी तो लिखोगे तो क्रिटिकल हो जाएगा, तो वीसी डैश मान लो, तो VC dash is equal to under root कितना होगा, थ्री जी एल। तो हम कह सकते हैं under root three times of critical velocity. यानी अगर कोई बॉडी ऐसी वेलोसिटी से एक, अ, अ, सर्कुलर पाथ में मूव कर रही है, वर्टिकल सर्कल में मूव कर रही है कि हाईएस्ट पॉइंट पे पहुंचने पर उसकी वेलोसिटी क्रिटिकल हो, तो at the point C its velocity will be root three times of the critical velocity. Four में रखो जरा थीटा को 90, तो थ्री एम जी हो जाएगा। Tension at the point C, ये tension होगा ये एट द पॉइंट सी, तो हम कह सकते हैं tension will be three times of its weight, ये कहा जा सकता है। तो समझ में आ गई बात। तो ये motionInaVerticalCircle के बारे में बात करने जा रहे हैं, बात करने जा नहीं रहे, बात कर चुके हैं, ठीक है। <clears throat> एक अभी हम जो बाल्टी की बात कर रहे थे कि एक बाल्टी में आप महंगी चीज लेकर के ऐसे ऐसे चलाइए तो कैसे वो काम करती है, समझिएगा। अगर एक बकेट हम ले लें और तो बकेट में हम कोई चीज़ रखते हैं, देखिए एक्चुअली में ये बकेट है, ऐसे हम उल्टी पकड़े हुए हैं ऐसे, है ना, ऐसे, तो ये आपका बकेट है ऐसे, और इसको आप घुमा रहे हो, इसमें कोई चीज़ मटेरियल यहाँ पर है और एक सर्कुलर पाथ पे मूव कर रही है। ये एक जो है एक सर्कुलर पाथ पे ऐसे मूव करा रहे हैं, ठीक है, और ये हाईएस्ट पॉइंट पे है, ये ऐसे इसका ये डंडी ये पकड़े हुए आप घुमा रहे हैं ऐसे, यहां पर कोई मटेरियल भरा हुआ है, तो एक्चुअली में जब इसको घुमाएंगे तो इस मटेरियल का वेट किधर की ओर काम करेगा, नीचे की ओर, लेकिन इस पर एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स काम करेगा जिसकी वैल्यू सेंट्रीपीटल के बराबर होती है। यानी तो काम ही करता है, आप जानते हैं बाहर की तरफ एक फोर्स लगता है। कभी आपने पिच-, कभी आपने पिक्चरों में देखा होगा या मेले में देखा होगा, एक झूला होता है जिसमें घोड़े और गधे सब होते हैं, तो उसमें आप बैठ के अभी झूले हो नहीं, उसमें बैठे हो ना, तो घोड़ा किधर भागता है, बाहर तरफ भागता है। ज्यादातर फिल्मों में जो विलन होता है जब कोई डीलिंग करता है इस, जो है स्मगलिंग वाला ही, तो उसी घोड़े पे दो लोग बैठते हैं और कहते हैं इधर मत देखना, इधर मत देखना, पुलिस है, और वही डीलिंग कर लेते हैं। तो घोड़ा बा-, बाहर की ओर भागता है ना, तो बाहर क्यों भागता है, रस्सी तो उधर सेंटर में बंधी हुई है, तो उस पर एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स काम करता है। तो इसमें बाहर की तरफ एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स काम करेगा। अगर ये पॉइंट ए है और यहां वेलोसिटी मैं मान लेता हूं वी ए है, तो इसमें M V square upon R काम करेगा, नहीं काम करेगा।
हाँ, सेंट्रीपिटल फोर्स के बराबर होगा, ठीक है। अब आपका ये मटेरियल नीचे न गिरे उसके लिए एम वी ए मान लेते हैं, M V A square upon R M G के या तो बराबर हो या उससे बड़ा हो। यहां तक अगर वो रहेगा, either it is equal to M G or greater than M G, तो ये मटेरियल नहीं, नहीं गिरेगा। जैसे आप वेलोसिटी कम करेंगे वैसे ही नीचे गिर जाएगा, ठीक है। नहीं, ये तो वेट है इस मटेरियल का, ये वेट इस सेंट्रीपिटल फोर्स, देखिए एक्चुअली में सेंट्रीपिटल फोर्स जो होगा वो सेंट्रीफ्यूगल बैलेंस करता है उसको। सेंट्रीपिटल यहाँ लग, सेंट्रीपिटल तो हाथ पकड़े हुए हैं, लेकिन हाथ में जो आप पकड़ के घुमा रहे हो वो इस बॉडी को तो घसीट नहीं रहा नीचे, कि आपने हाथ में उसकी ऐसे पकड़ ली जो बाल्टी की डंडी होती है और ऐसे किया तो बॉडी हाथ में पकड़ने से आपका वो जो मटेरियल थोड़ा नीचे गिर जाएगा, वो अपने वेट की वजह से गिरेगा और इसमें ऊपर की ओर क्या धक्का मारेगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। तो अगर या तो ये बड़ा हो या इसके बराबर हो तब तक तो ये नहीं गिरेगा। अगर इसकी वैल्यू कम हो गई, जरा इसको सॉल्व करिए, यहां से वी ए की वैल्यू क्या निकलेगी, अंडर रूट जी आर निकल रही है, यही तो critical velocity है। तो या तो इसके इक्वल हो या उससे बड़ा हो, अगर उससे कम किया तो बॉडी नीचे गिर जाएगी। तो अभी जो हम एक, एक particle को घुमा रहे थे उसमें यही तो हम कर रहे थे कि critical velocity तक तो नीचे नहीं गिरी थी, tension जीरो था, लेकिन अगर उससे कम कर दिया आपने तो बॉडी वहीं पर नीचे आके गिर जाएगी।